जय श्री राम साथियों, आज हम देखेंगे श्री रामचंद्र जी की बहुत प्रसिद्ध स्तुति श्री रामचंद्र कृपालु भजुमन हरण भव भय दारुणम, इसका अर्थ। महाकवि तुलसीदास जी द्वारा रचित विनय पत्रिका में 45वीं रचना है श्री राम स्तुति। यह हरिगीति का छंद के रूप में लिखी गई है एवं राग गौरी में गाई जाती है। विनय पत्रिका में भगवान गणेश, सूर्य, शिव, देवी जी, गंगा, यमुना, काशी, चित्रकूट, हनुमत, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न, सीता जी, श्री राम आदि की स्तुतियां हैं और सुंदर भजनों का समावेश इसमें किया गया है। ये जो स्तुति है इसमें पहले पांच छंद ये विनय पत्रिका से लिए गए हैं और बाद के दो छंद जो हैं सातवें और छठवें और सातवें, ये बालकांड तुलसीदास जी द्वारा रचित श्री रामचरितमानस के बालकांड से लिए गए हैं। ये हैं 235वें दोहे के बाद आठवां और नौवां छंद और 236वां सोरठा जानी गौरी अनुकूल, ये वाला सोरठा बालकांड से लिया गया है। तो इनका समावेश करके ये बहुत सुंदर श्री राम जी की स्तुति बनाई गई है। तो आइए देखते हैं इसका अर्थ। श्री रामचंद्र कृपालु भजुमन हरण भव भय दारुणम, नवकंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम। श्री रामचंद्र जी की स्तुति की जा रही है जो कि बहुत ही कृपालु हैं, बहुत ही दयालु हैं, जो कि सब पर कृपा करने वाले हैं। भगवान क्या करते हैं? कृपा करते हैं। मन तो उनका भजन कर, उनका स्मरण कर, उनको भज, उन, उनका गुणगान कर। भजन का मतलब भजना, भजने का मतलब होता है गुणगान करना। जो भी आराध्य हैं, देवी हैं, देवता हैं, उनका अगर हम गुणगान करते हैं, उनकी स्तुति करते हैं, बहुत अच्छी अच्छी बातें उनकी बताते हैं, उनके शौर्य और पराक्रम का वर्णन करते हैं, तो उनको ही हम भजन कहते हैं। जो हरण करते हैं, हरते हैं, ले लेते हैं, क्या चीज? भव। भव का मतलब होता है संसार, दुनिया जिसको हम बोलते हैं दुनिया। कहते हैं ना, भव सागर से पार करो, भव सागर। भव सागर का मतलब ये दुनिया जो है वो एक सागर की भांति है, अथाह है, जिसमें बहुत सारे प्रकार के, नाना प्रकार के जीव जंतु रहते हैं, अच्छे भी हैं बुरे भी हैं, इसीलिए इसको भव सागर, संसार रूपी सागर इसका मतलब होता है। भय मतलब डर। इस संसार में जो डर है, भयंकर डर है। दारुण का मतलब होता है भयंकर, अत्यंत कष्टकारी, अत्यंत कष्टकारी, इनको बोलते हैं दारुण।
जो कष्ट देते हैं ऐसे दुख, अत्यंत कष्टकारी। दारुण के बारे में एक दोहा भी है, जाको प्रभु दारुण दुख देही, ताकि मति पहले हर लेही। जिसको भी ऊपर वाला प्रभु ईश्वर दारुण दुख देने वाला होता है, उसको भयंकर कष्ट देना होता है, उसकी मति, उसका दिमाग, उसकी बुद्धि, उसकी विवेक, उसको वो पहले ही हर लेते हैं, खत्म कर देते हैं, ताकि उसके अंदर सोचने समझने की, अच्छा बुरा पहचानने की, धर्म अधर्म पहचानने की, ये सब उसकी क्षमता खत्म हो जाए और वो अपने आप ही फिर धीरे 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 पतन की ओर चल पड़ता है। ये भगवान की टेक्निक है कि भगवान जिसको भी दुख देना चाहते हैं उसका, आप देखिए बहुत सारे लोग हैं जो जानते हैं कि ये अच्छा है और ये बुरा है, ये सही है, ये गलत है, जो मैं करूंगा वो गलत है, लेकिन फिर भी उनको मजा आता है, मैं तो यही करूंगा। ये ईश्वर की कृपा होती है जो भगवान हमको अच्छी बुद्धि दे, सोचने समझने की क्षमता दे, सही रास्ते पर लेकर के जाए। ईश्वर सब कुछ नहीं करेगा, लेकिन ईश्वर आपके अंदर सोचने समझने की जो आपकी शक्ति है उसको परिष्कृत कर देगा, उसको रिफाइन कर देगा, ताकि आप सही डिसीजंस ले पाएं। क्योंकि अगर एक गलत डिसीजन ले लिया तो रास्ते कहीं चौराहे पे आप पहुंचे, इधर जाना, इधर जाना, इधर जाना है, वापस जाना है, और एक गलत डिसीजन लेके और चल पड़े आप, तो फिर वहां से लौटना बड़ा मुश्किल हो जाता, बड़ी हानि हो जाती है। सो, पहली वाली जो लाइन है इसका मतलब सिर्फ ये हुआ, हे मन तू श्री रामचंद्र भगवान का, रामचंद्र जी का, देखिए रामचंद्र जी जो थे ना वो सूर्यवंशी थे, लेकिन उनके नाम में चंद्र जुड़ जाता है। सूर्यवंशी थे वो, रघुकुल रीत सदा चली आई, रघुकुल के थे, सूर्यवंशी राजा थे, परंतु नाम में चंद्र जुड़ा है। श्री रामचंद्र कृपालु, जो कि कृपा करने वाले हैं, दयालु हैं, हे मन तो उनका भजन कर, जो कि संसार के अत्यंत भयंकर, अत्यंत कष्टकारी भय को, डर को जो कि दूर कर देते हैं, हर लेते हैं, दूर कर देते हैं। इसमें एक दुख का और उल्लेख किया जाता है कि जीवन और मरण, ये जो दुख है, ये जो कष्ट है, इसको भी वो हर लेते हैं। दूसरी लाइन है नवकंज। नव का मतलब होता है नए, नए, नव। कंज का मतलब होता है कमल। अब तुलना की जा रही है उनके रूप की, उनका रूप बखाना जाता है। अपन बोलते हैं ना, अरे वो, वो तो बड़ा स्मार्ट है, क्या बॉडी है और उसकी, और क्या चेहरा गोल है, और क्या तेज है चेहरे पर, और क्या हाइट है, अरे वाह बाय गॉड, ऐसे बोलते हैं अपन किसी के बारे में अच्छी बातें बोलना है तो। सो, यहाँ पे भी रामचंद्र जी के रूप के बारे में बोला जा रहा है, नए खिले कमल के समान। नव कंज मतलब नए खिले कमल, लोटस।
लोटस। लोचन, लोचन का मतलब होता है नयन या आंखें। लोचन का मतलब होता है आंखें या नयन। आंख, आंखों की सुंदरता बहुत बार बखान की जाती है, बहुत तरह से बखान की जाती है, है ना। सागर जैसी आंखों वाली, ये तो बता तेरा नाम है क्या, झील सी आंखें हैं तेरी, मतलब इसका भाव अलग है, लेकिन आंखों की बारे में बोला जाता है। सुंदरता में आंखों का बड़ा अच्छा स्थान है। सो रामचंद्र जी की जो आंखें हैं वो नए खिले हुए कमल के समान हैं। कंज कमल, फिर से मुख, उनका जो चेहरा है, चांद सा है तेरा चेहरा, है ना, चांद से तुलना की जाती है। बाद में पता चला माइक्रो टेलीस्कोप से देखने पे कि चांद भी उतना सुंदर नहीं है जितना बखान, पर उसकी दूर से अलौकिकता, सुंदरता इतनी अच्छी लगती है। तो रामचंद्र जी का मुंह कमल के समान है। कर, कर मतलब हाथ, हाथ, पद मतलब पैर, ये भी कमल के समान है, ये भी जो है कमल के समान है। कंज मतलब कमल। कंजारुणम, अरुणम, अरुण मतलब अरुण, अरुण का मतलब होता है लाल। उनके जो पैर हैं वो रक्तवर्णी, लाल वर्णी कमल के समान है। कमल पिंक भी होते हैं, कमल गुलाबी भी होते हैं, कमल लाल भी होते हैं। तो जो उनके पैर हैं वो लाल रंग के सुंदर कमल के समान हैं। उनके हाथ, पैर और मुख और आंखें कमल के समान खिल रही हैं। बड़ा ही सुंदर स्वरूप बखान किया गया है इसमें रामचंद्र जी का। अगला छंद नंबर दो। कंदर्प अगणित अमित छवि नवनील नीरद सुंदरम पटपीत मानहु तड़ित रुचि शुचि नौमी जनक सुतावरम। वाह वाह। कंदर्प का मतलब होता है, कंदर्प का मतलब होता है कामदेव, सुंदरता के देवता, highest degree of beautifulness, highest degree of beauty, Kamadeva. हमारे शास्त्रों में ऐसा बोला गया है कि जितनी भी संसार में सुंदर चीजें हैं रिलेटेड टू काम, ये कामदेव जी एक भगवान हैं, उनकी ही then है, उनकी बनाई हुई है। तो कंदर्प का मतलब हो गया कामदेव। अगणित, गणित का मतलब जिनकी हम गणना कर सकते हैं, कैलकुलेशन कर सकते हैं, जिनको हम काउंट कर सकते हैं, काउंट। अगणित का मतलब होता है जिनको हम काउंट नहीं कर सकते, गिन नहीं सकते जिनको हम। अगणित का मतलब हो गया जिनकी गणना नहीं की जा सकती, ऐसे अनगिनत। इसको अगर आप बोलते हैं, कई बार हम भी इसका यूज करते हैं, अनगिनत। गिनत मतलब जिनको हम काउंट कर सकते हैं, अनगिनत, अगणित, अनगिनत कामदेव जैसा रूप, उतनी सुंदरता है रामचंद्र जी की। अमित, अमित का मतलब है बेसिकली अमिट, जिसको मिटाया नहीं जा सकता है। अमिट छवि, अमिट छवि मतलब हो गया ऐसी छवि, ऐसी पिक्चर, ऐसा रूप उनका मन में समा गया है जो कि भुलाए नहीं भुलाया जा सकता, मिटाए नहीं मिटाया जा सकता। अमिट छवि, एक बार जिसने देख लिया, आहा हा हा, वाह वाह वाह, क्या रूप है, क्या सुंदर है, आपके दिमाग में बस गई, दिल में बस गई वो छवि। अमिट छवि है उनकी, जिसको मिटाया नहीं जा सकता, रामचंद्र जी की। नव नए, नील मतलब नीले रंग के, नील का एक पौधा होता है जिससे नीला रंग बनाया जा सकता, बनाता है। नील एक पौधा है, इंडिगो, उस पौधे की जो पुष्प हैं उससे एब्स्ट्रैक्ट वो करके और नीला रंग बनाया जाता है, इसलिए उस रंग को नीला रंग बोलते हैं। नील, नीला रंग, नीले रंग का इसका गहरा रंग के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है, बोला जाता है। डार्क, कई बार इसका यूज डार्क कलर बताने के लिए भी बोला जाता है। नील पड़ गया, जैसे कोई चोट लग जाती है ना हाथ में कई बार और वो काला सा निशान, नील पड़ गया, यहां नील पड़ गया, that is गहरा। नीरद, नीरद का मतलब होता है नीर, नीर का मतलब होता है पानी, जल, और नीरद का मतलब होता है पानी युक्त बादल। ऐसे बादल जिनके अंदर पानी होता है वो बादल नी, नीले कलर के होते हैं। नीरद का मतलब होता है बादल, पानी युक्त बादल, नीरद। नीरज अलग है, नीरज का मतलब होता है कमल, नीरज। राजीव, राजीव लोचन बोलते हैं, राजीव का मतलब होता है कमल। नीरज अलग है, नीरद अलग है। तो नीरद द आने से ये हो गया बादल, ऐसे बादल जिसमें बहुत सारा पानी होता है और वो नीले कलर के हैं और नए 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 खिले, नए नए पहुंचे हैं बादल, इतने सुंदर हैं। विशाल रामचंद्र जी की छवि है, ऐसा लग रहा है मानो पानी युक्त नीले रंग के बादल जैसे आसमान में छा जाते हैं, बड़े ही सुंदर लगते हैं वो, वैसे हमारे रामचंद्र जी की छवि है। अनगिनत कामदेव जैसे हों सामने, ऐसी छवि जो मिट ना सके, और ऐसे बादल जो पानी युक्त लेके नीले कलर के नए नए बादल हों, बड़े ही सुंदर लगते हैं, ऐसी छवि राम जी की है। पट पीत, पीत मतलब पीला, और पट मतलब कपड़े, पीतांबर जिसको बोलते हैं ना, पीले रंग के वस्त्र, वस्त्र। मानो, मानहु, मानो, जैसे तड़ित बिजली, तड़ित चालक एक शब्द आता है, तड़ित चालक बिल्डिंगों की छत पे लगाया जाता है। रुचि, रुचिकर, इंटरेस्टिंग, जिसको हम इंटरेस्ट कहते हैं, हमारा, हमारी रुचि इसमें है, इंटरेस्टिंग। शुचि मतलब शुचिता, पवित्रता, पवित्र, it is पवित्र। नवमी, नवमी का मतलब वैसे नवमी होता है, पर यहां पे नवमी का अर्थ है नमन करता हूं, नमन करना, नमन करना। जनक सुता, सुता का मतलब होता है पुत्री, सुत मतलब होता है पुत्र, सुता मतलब होता है पुत्री। सीता जी कौन थी? जनक जी की पुत्री थी, इसीलिए जनक सुता शब्द का उपयोग किसके लिए किया गया है? सीता जी के लिए किया गया है। वरम मतलब वर करना, उनको वरण करना। अब इसका मतलब क्या निकला? रामचंद्र जी पीले वस्त्रों में ऐसे लगते हैं मानो बिजली आसमान में चमक रही हो। बड़ा ही सुंदर रूप है, इंटरेस्टिंग उन दिखा, दिखाई दे रहे हैं, बड़ा ही पवित्र उनका स्वरूप दिखाई पड़ रहा है। मैं ऐसे स्वरूप को जिन्होंने जनक सुता सीता जी को वर किया है, वरा है, वर मतलब लड़का, वर करना, वरम मतलब वर्ण करना, सीता जी का वर्ण किया है, ऐसे श्री राम जी का को मैं नौमी नमन करता हूं, बारंबार उनको प्रणाम करता हूं। तीसरा छंद, भजु दीन बंधु दिनेश दानव दैत्य वंश निकंदनम रघुनंद आनंद कंद कौशल चंद दशरथ नंदनम। भजु मतलब भजिए, भजन करना, दीन बंधु गरीबों के मसीहा, दीनहीन कहते हैं ना, दीनहीन मतलब गरीब टाइप के जो लोग हैं या असहाय हैं, गरीब बोल लीजिए या असहाय बोल लीजिए, हारे हुए बोल लीजिए, दीन हारे जो हार जाते हैं जी, जीवन में कई जगहों पर। बंधु मतलब भाई, दीन बंधु मतलब जो गरीब से गरीब लोगों का भी साथ देते हैं, उनका, उनके भाई हैं, हारे हुए लोगों के साथ देते हैं, ऐसे श्री राम हैं हमारे, दीन बंधु हैं।
अगर आप इसको नेताओं की लैंग्वेज में बोलेंगे तो गरीबों के मसीहा, नेताओं के लिए यूज होता है ये वर्ड दीन बंधु। मतलब जो सबल है उनका साथ तो हर कोई दे देता है। जो लोग सबल होते हैं जिंदगी में, ताकतवर होते हैं पैसे से, बुद्धि से, पावर से, पद से, उनके साथ तो बहुत सारे लोग चल पड़ते हैं। परंतु जो गरीब है, असहाय है, निर्बल है, धनहीन है, निर्धन है, उनके साथ लोग नहीं आते हैं। ये ये एक सच्चाई है। तुलसीदास जी ने भी कहा है, निर्धनता सम दुख जग माही। इस संसार में निर्धन होना उससे बड़ा दुख कोई भी नहीं है। निर्धनता सम दुख जग माही, संत मिलन सम सुख जग नाही। अच्छे लोगों का मिलना इस संसार में सबसे बड़ा सुख होता है। तो ऐसे लोगों का साथ, दीन लोगों का साथ देने वाले श्री रामचंद्र जी, दिनेश सूर्य, जो कि सूर्य के समान तेजस्वी हैं, जो कि दानव और दैत्य, राक्षसों का और दैत्य लोगों का, राक्षसों का और दैत्यों का, दानव लोगों का संहार करते हैं। उनका वंश निकंदनम, निकंदनम का मतलब होता है नष्ट करना, खत्म कर देना, समूल नष्ट कर देना, वंश को ही पूरा खानदान समाप्त कर देना। ए हमसे पंगा मत लेना, हाँ खानदान को निपटा देंगे तेरे, <laughs> ऐसा बोलते हैं। वही चीज यहां पे रामचंद्र जी के बारे में बोली गई है। दानव, दैत्य और जो बुरी विचारधारा के लोग हैं उनको समूल पूरा वंश ही उनका खत्म कर देते हैं। जैसे रावण का वंश खत्म हुआ था ना, रावण, कुंभकर्ण, मेघनाथ, सारे उसके भाई बंधु, बेटा बेटी सब खत्म कर दिए थे। तो पूरा वंश को ही खत्म करने वाले हैं। ऐसे दीन बंधु का मन तू भजन कर, ऐसे श्री रामचंद्र जी का तू भजन कर। रघुनंद, रघु कुल के नंद, बेटा बेटी नंद बोलते हैं। रघुकुल में जन्मे आनंद कंद, आनंद फल देने वाले, आनंद फल देने वाले। कौशल चंद, कौशल प्रदेश जो है, कौशल प्रदेश, कौशलाधीश भी बोलते हैं इनको। कौशल प्रदेश जो कि अयोध्या और उसके आसपास लगता था, कौशल प्रदेश के जो राजा हैं, कौशल प्रदेश के आकाश में जो चंद्रमा के समान, चंद्रमा के समान सुशोभित हैं, ऐसे दशरथ जी के नंदनम, दशरथ जी के पुत्र यहां पे थोड़ा सा दशरथ पुत्र नंदन का मतलब पुत्र हो गया। तो रामचंद्र जी कैसे हैं? रघुनंद हैं, रघुकुल में जन्मे हैं, उनका वंश में जन्मे हैं, आनंद फल देने वाले हैं। और कौशल प्रदेश के चंद्रमा, मतलब कौशल प्रदेश के चंद्रमा कौन है? दशरथ जी, उनके पुत्र हैं। ये उनका आइडेंटिफिकेशन बताया जा रहा है। चौथा छंद, सिर मुकुट कुंडल तिलक चारु उदारु अंग विभूषणम आजानु भुज शर चाप धर संग्राम जित खर दूषणम। सिर पे जिनके मुकुट है, रत्नों जड़ित मुकुट है, चमचमा रहा है, कानों में जिनके कुंडल है, माथे पर जिनके तिलक है, ऐसे चारु मतलब चार्मिंग, रुचिकर, ऐसे प्रसन्नचित्त, चारु का मतलब प्रसन्नचित्त, उदारु मतलब लिबरल, प्रचुर मात्रा में, अनगिनत, उदार रूप से, अंग विभूषणम, जिनके सारे अंगों में कोई ना कोई आभूषण, विभूषण का मतलब गहनों से सजाना, विभूषित, गहनों से, आभूषणों से सजाना, डेकोरेट करना, विभूषण का मतलब होता है डेकोरेट करना, जिनके सारे अंग डेकोरेट किए गए हैं प्रचुर मात्रा में, प्रचुर मतलब एबंडेंस, खूब सारे, बेशुमार। सो, रामचंद्र जी के सिर पर मुकुट है, कानों में कुंडल है, माथे पे तिलक है, जो चार्मिंग है, जिनके सब अंगों में नाना प्रकार के प्रचुर मात्रा में गहने सुशोभित हो रहे हैं। आजानु, आजानु का मतलब होता है पैर के जो घुटने हैं, घुटनों तक लंबे। आजानु का मतलब होता है घुटनों तक लंबे। और भुज, भुज का मतलब होता है हाथ। रामचंद्र जी के हाथ इतने लंबे हैं, ये वीरों की निशानी होती है। जो वीर होते हैं, चौड़ी छाती वीरों की, और हाथ भी उनके लंबे हैं, जो कि हमारे हाथ घुटनों तक नहीं जाते हैं, परंतु रामचंद्र जी इतने बलवान थे, इतने बलिष्ठ थे और आजानुभुज थे, जिनके भुजाएं घुटनों तक लंबी थी, मतलब पावरफुल थी वो। अगर किसी के सिर के बाल लंबे हों और घुटनों तक आ जाते हैं तो आप उसको आजानु लंबित केश बोल सकते हैं आप, मतलब जिसके सिर के बाल घुटनों तक लंबे हों, आजानु लंबित केश, आजानु केशा।
शर चाप धर, चाप मतलब आर्क, चाप काटना। ज्योमेट्री में हम चाप काटते थे, आर्क काट करते थे। आर्क किस चीज का प्रतीक है? धनुष का प्रतीक है। बो धनुष जिसपे हम तीर चलाते थे, तो ये आर्क, ये धनुष जो है धनुष, और शर का मतलब होता है बाण, या इसको बोलते हैं तीर। धर, धारण करने वाले, रखने वाले, धारण करने वाले, रखने वाले। सो रामचंद्र जी कैसे हैं? रामचंद्र जी आजानुभुज हैं, जिनकी भुजाएं घुटनों तक लंबी हैं, और जो धनुष बाण को धारण करने वाले हैं, उनको रखने वाले हैं। संग्राम, लड़ाई, महासंग्राम मतलब बड़ी लड़ाई। जीतना, जीत मतलब यहां पे हो जीत, किसको? खर और दूषण, दो भाई थे ये, खर और दूषण। इनको संग्राम में, इनको लड़ाई में जीत लिया था। जब वनवास हुआ था तो वो जो इलाका था वो खर दूषण का था। तो रामचंद्र जी जब वहां पर पहुंचे तो खर दूषण ने मना कर दिया, यहां पे हम जगह नहीं दे पाएंगे आपको। तो उनसे भयंकर लड़ाई हुई थी। खरदूषण बहुत भयंकर बाले, बहुत बड़े राक्षसों में इनका गिना गिना जाता था। उनको जीत लिया था किसने? रामचंद्र जी ने। तो रामचंद्र जी की ये विशेषताएं इसमें बताई जा रही हैं। पांचवा छंद, इति वदति तुलसीदास शंकर शेष मुनि मन रंजनम मम हृदय कंज निवास कुरु कामादि खल दल गंजनम। रंजनम का मतलब होता है प्रसन्न करना, खुश करना, प्रसन्न करने वाले, है ना। जैसे मन को प्रसन्न करना होता है ना, मन को प्रसन्न करने वाले, मन रंजनम। मन रंजनम से ही वर्ड आया मनोरंजन। मनोरंजन, मन को जो खुश कर दे, इंटरटेनमेंट। मनोरंजन को हम जब जानते हैं इंटरटेनमेंट, इंटरटेनमेंट। ओके। इति वदति, सो वदति मतलब बोलते हैं, वादन बोलना, यहां पर इसका मतलब है बोलना, वदति बोलना। कौन? तुलसीदास जी बोलते हैं। इसीलिए, इसीलिए सो इसीलिए तुलसीदास जी बोल रहे हैं कि भगवान राम जो हैं वो शंकर, शेष, शेषनाग, ऐसा माना जाता है कि इनके हजार फन हैं और उनके फनों पर ही पृथ्वी टिकी हुई है। धरती जो टिकी हुई है वो शेष नाग जी के फन के ऊपर ही टिकी हुई है। मुनि, मन रंजनम, ये देखिए ये वर्ड आ गया यहाँ पे। इसका मतलब ये हुआ कि रामचंद्र जी का स्वरूप ऐसा है जो कि शंकर, शेषनाग, मुनि, जितने भी देवी देवता हैं उनके मन को प्रसन्न करने वाले हैं, ऐसा तुलसीदास जी कह रहे हैं। मम मेरे हृदय, हार्ट, मेरे हृदय, कंज मतलब कमल, मेरे हृदय कमल में, लोटस, इट इज लोटस, निवास करिए, कुरु मतलब करिए। हे प्रभु राम जी आप मेरे हृदय में बसिए, मेरे हार्ट में परमानेंट बस जाइए, मेरे हृदय कमल में, हृदय कमल में निवास करिए। कामादि, काम स्वरूप, जो वासना स्वरूप, जो बुरी भावनाएं हैं उनका खल मतलब गंदी भावनाएं, खल मतलब बुरी, खल और सठ ये पूरी रामायण में बहुत बार मिलेगा। खल और सठ, सठ मतलब होता है मूर्ख। सठ सूने हरि आने ही मोही, अधम निलज्ज लाज नहीं तोही। सठ सन विनय कुटिल सन प्रीति, सहज कृपन सन सुंदर नीति। तो सठ का मतलब होता है मूर्ख और खल का मतलब होता है गंदा, बुरा, बुरा। खल दल समूह, दल मतलब हम पढ़ते हैं बजरंग दल समूह, गंजनम नष्ट करना, नष्ट करने वाले। सो हे प्रभु राम मेरे हृदय कमल में निवास करिए और मेरे मन के अंदर जो बुरी भावना है उनका जो समूह है, काम क्रोध मद लोभ, काम आदि का मतलब काम आदि मतलब काम, ऐसा बोला जाता है, काम क्रोध मद नशा लोभ लालच, ये काम आदि का मतलब ये चार चीजें, इनके समूह को दल समेत नष्ट करिए। छठवां छंद। अब ये जो छंद है इसका थोड़ा सा प्रसंग आपको बताना चाहूंगा कि सीता जी का स्वयंवर होने वाला है, उनकी शादी होने वाली है। तो जो सीता जी की माँ थी उन्होंने सीता जी को और उनकी सहेलियों को गौरी पूजन के लिए भेजा, पार्वती पूजन के लिए भेजा, शंकर पूजन के लिए भेजते हैं, हमारे यहाँ मंदिर जाती हैं। तो जब सीता जी गई मंदिर, वहां पे उस समय रामचंद्र जी वहां पर विचर रहे थे, वो अपने भाई के साथ और अपने गुरु के साथ वहां आए हुए थे।
तो सीता जी ने उनके दर्शन किए रामचंद्र जी के और मन में बड़ा प्रसन्नता अनुभव किया, बड़ी प्रसन्नता अनुभव की और मन में ये संकल्प माना कि ऐसा ही वर, यही वर मेरे को भगवान मिल जाए। कल मेरा स्वयंवर है और मेरे को अनेक राजाओं को जो आएंगे उनको चुनना है, लेकिन ये जो व्यक्ति दिख रहे हैं ये बहुत अच्छे हैं, बढ़िया हैं, ये मेरे को मिल जाएं, ऐसा सोच करके सीता जी चल रही हैं। और ये जो छंद है उसमें उसी चीज का उल्लेख है, ये बालकांड से लिया गया है। मन जाही राचेव, राचेव मतलब रुचिकर, मन में जो रुचि है मेरे बस गया है, मन में जो बस गया है, मन को जो मेरे रच गया है, रच बस जाना बोलते हैं ना हम लोग, रच बस जाना वही है, राच्यो मतलब रच गया है। मन में जो जैसे जो रच गया है, मिलही सो बरु, वो ही वर तुमको मिल जाए। मिलही सो बरु, वो ही वर, वो ही वर मिल जाए, जो कि सहज है, सरल है। सहज मतलब सरल, सिंपल, सिंपल, सुंदर, ब्यूटीफुल, हैंडसम, सांवरो मतलब सांवला कलर जिनका है, जिनका रंग सांवला है। सो इसका मतलब ये निकला कि ये एक्चुअली में पार्वती जी का आशीर्वाद मिल रहा है सीता जी को, और ये इसीलिए इसमें जोड़ा गया है कि भारतवर्ष की हर कन्या, हर लड़की मन में ये सोच के बैठी रहती है कि ऐसा होना चाहिए, मेरा वर ऐसा होना चाहिए, मेरा दूल्हा ऐसा होना चाहिए, ऐसी वो कल्पना करके चलती है आइडियल कंडीशन में। तो उसका यहाँ पर उल्लेख किया गया है कि मन में जो रच बस गए हैं वो ही वर मिल जाए। कैसा वर? सहज, सुंदर, सांवले कलर का, सुंदर हो, सहज हो, सिंपल हो। जो कैसा हो? करुणा निधान हो। निधान, निधि से आया निधान, मतलब निधि का मतलब होता है संपत्ति, निधि मतलब संपत्ति, और जो संपत्ति को धारण करता है, संपत्तिधारी, खजानाधारी, निधि का मतलब खजाना भी होता है, जिसके पास खजाना हो उसको निधान बोलते हैं। जो कि करुणा के निधान हैं, जो कैसे हैं, बड़े ही सिंपल हैं और बड़े ही पोलाइट हैं, करुणामय हैं, मतलब आप जो डिमांड करोगी वो दे देंगे, वो ला देंगे, क्वेश्चन भी नहीं पूछेंगे क्यों चाहिए, ऐसे करुणा निधान है। कौन? रामचंद्र जी। सुजान मतलब बुद्धिमान, बुद्धिमान।
करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजान। एक दोहा हमने पढ़ा था बचपन में, जड़मती, मती मतलब बुद्धि, जड़ मतलब रुकी हुई। ऐसे लोग जिनकी बुद्धि रुकी हुई है, जड़मती हैं, दिमाग नहीं चलता, सोचने समझने की क्षमता नहीं है, कब क्या करना है ऐसा नहीं समझ पाते हैं, ऐसे उनको वो बोलते हैं जड़मती। करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजान। सुजान का मतलब होता है बुद्धिमान। बार बार अभ्यास करके, बार बार प्रैक्टिस करके हम बुद्धिमान बन जाते हैं, बार बार पढ़ के हम बुद्धिमान बन जाते हैं। जो शील स्नेह मतलब स्नेह जानत रावरो, जो करुणा का निधान है, करुणा को खूब सारी विपुलता है जिनके अंदर, बड़े पोलाइट हृदय के हैं, जो बुद्धिमान है और जो शील और स्नेह को जानते हैं, समझते हैं, ऐसे रावरो मतलब ऐसे व्यक्ति जो शील और स्नेह को धारण करते हैं, मतलब जिनके मन में मर्यादा हो, शील हो और स्नेह हो। हर पिता यही चाहता है कि हमारी लड़की ऐसे घर में जाए जहां पे उसको ऐसा हस्बैंड मिल जाए, हमारे दामाद ऐसे हों जो स्नेह को, शील को समझें, उसको समझते हों और करुणा के निधान हो। जब भी मेरी बेटी कोई डिमांड करे वो उसकी इच्छा पूरी हो जाए, मेरी बेटी खुश रहे, ये हर हर व्यक्ति की एक ख्वाहिश होती है। तो रामचंद्र जी ऐसा ही स्वरूप यहाँ पे रामचंद्र जी का बखान किया है। सातवीं सातवां छंद, यही भांति गौरी असीस सुनि सिय सहित हिय हर्षी अली, तुलसी भवानी ही पूजी पुनि पुनि मुदित मन मंदिर चली। ये एक्चुअली में इसको पहले आना चाहिए था और ये वाली जो लाइन है इसको नीचे आना चाहिए था। देखिए, तुलसी भवानी ही, तुलसी और भवानी की पूजा बार बार करके, मुदित मतलब हर्षपूर्वक, मुदित होना मतलब खुश होना, खुशी खुशी, मुदित का मतलब हो गया खुशी खुशी, मन मंदिर चली। यही भांति गौरी आशीष, इसी तरह गौरी मतलब पार्वती जी का, इस प्रकार पार्वती जी का आशीष सुनकर, आशीष सुनी, सुनकर सीता जी सहित हिय हर्षी, हिय का मतलब हो गया हृदय, हृदय हर्षित होकर, हर्षी। सो पार्वती जी ने आशीर्वाद दिया, तुलसी भवानी ही पूजी पुनी पुनी मुदित मन मंदिर चली। सीता जी जो है वो तुलसी और भवानी की पूजा कर करके बार बार खुश होकर के, पुनी पुनी मुदित, बार बार खुश होकर के मंदिर चली हैं। और जो गौरी ने उनको आशीर्वाद दिया है, इस तरह, यही भांति मतलब इस तरह, इस तरह पार्वती जी का आशीष सुनकर सीता जी, सिय मतलब सीता जी, अपनी सहेलियों सहित हृदय में खुश होकर के चली, उनको आशीर्वाद मिला। सोरठा जानी गौरी अनुकूल, सिय ही हर्ष न जाई कही, मंजुल मंगल मूल बाम अंग फरकन लगे। जानी जानकर गौरी पार्वती जी को अनुकूल। एक्चुअली में इस लाइन को पहले हमको बताना चाहिए। मंजुल चार्मिंग, मंजुल का मतलब होता है चार्मिंग। चार्मिंग आप बोलेंगे मतलब प्रसन्न करने वाला, प्रसन्न करने वाला, प्रसन्न करने वाले। मंगल मतलब शुभ, मंगल हो, शुभ हो। मूल, बाम मतलब बाएं। अंग फरकन लगे, फरकन मतलब फड़कना। सामुद्रिक शास्त्र में जिसमें बॉडी जेस्चर्स और इसके बारे में बताया गया है, समुद्र शास्त्र में यह बताया गया है कि यदि पुरुषों के दाएं अंग फड़कते हैं, जैसे दाईं आंख फड़कना, दायां कंधा फड़कना, दायां हाथ फड़कना, दायां पैर फड़कना, वो शुभ होता है, अच्छा होता है। और स्त्री जो होती है उनके अगर बाएं अंग फड़कते हैं, बाईं आंख, कंधा, बाजू, पैर, इस तरह से अगर फड़कते हैं तो वो शुभ होते हैं। ये शुभ और अशुभ लक्षण बताए जाते हैं। सो, यहां पर प्रसन्नता के प्रतीक, प्रसन्नता और शुभ चीजों के प्रतीक, प्रसन्नता और शुभ चीजों के प्रतीक बाएं अंग फड़कने लगे, फड़कने लगे मतलब शुभ संकेत मिले। जानी गौरी अनुकूल, जब ये अंग फड़कने लगे तो सीता जी को लग गया कि मां पार्वती ने मेरे को आशीर्वाद दिया है।
जानी गौरी अनुकूल, पार्वती जी को अनुकूल जान करके, जानी गौरी अनुकूल, पार्वती जी को अनुकूल जान करके सीता जी का हिय हर्ष न जाई कही। सीता जी का हृदय, हिय मतलब हृदय, मन हर्ष से भर उठा और हर्ष से इतना भर गया कि न जाई कही, जिसका वर्णन नहीं कर सकते, जिसको बोला नहीं जा सकता, इतनी खुशी हो गई उनको। सीता जी पार्वती जी की पूजा के लिए गई। पूजा करने के बाद में उनके बाएं अंग फड़के तो उन्होंने समझा ये शुभ हुआ, मंगल हुआ, ऐसा जान करके उनको सीता जी को ऐसा लगा कि मेरे को गौरी ने आशीर्वाद दिया है, क्योंकि वहां पे उनको रामचंद्र जी दिखाई पड़े थे, मिले थे, तो उनके मन में ये भावना थी कि ऐसा ही वर मुझको मिल जाए। तो जब शुभ अंग फड़क गए तो सीता जी को लगा कि पार्वती जी ने उनको आशीर्वाद दिया है। हर्ष इतना हुआ हृदय में न जाई कही, जिसका, जिसको कह नहीं सकते, जिसका वर्णन नहीं कह सकते। तो श्री रामचंद्र जी के बारे में जो स्तुति गाई गई है, तुलसीदास जी ने लिखी है, श्री रामचंद्र कृपालु भजमन। रामचंद्र जी का स्वरूप बताया है, रामचंद्र जी करुणा निधान है, रामचंद्र जी बलशाली हैं। तो जब हम स्तुतियां करते हैं, पढ़ते हैं, जैसे हम हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, राम जी की स्तुति पढ़ते हैं, किसी भी वीर के बारे में हम जब वर्णन करते हैं तो हमारे अंदर भी वैसे ही हार्मोन्स विकसित होते हैं, डेवलप होते हैं, हमारे मन में वैसे ही विचार आते हैं और हम भी उसी रूप की ओर बढ़ चलते हैं। तो जब हम किसी चीज़ का पाठ करें तो ये नहीं कि हम बस पढ़ लें पढ़ लें पढ़ लें, उसको समझिए। आजानुभुज का मतलब क्या, इतनी लंबी लंबी भुजाएं उनकी, है ना। कंजलोचन मतलब क्या, बड़ी बड़ी आंखें, सुंदर आंखें। तो हम जब इस तरह से भगवान जी का स्वरूप देखते हैं, वीर लोगों के बारे में पढ़ते हैं, तो हमारे अंदर भी वीरता आती है, हमारे अंदर भी शौर्य आता है, हमारे अंदर भी बुद्धिमानी आती है। तो हमको ये स्तुतियाँ ज़रूर पढ़नी चाहिए। यदि आपको ये श्री राम जी की स्तुति अच्छी हो और आप मुझको धन्यवाद देना चाहते हैं तो श्री राम मंदिर बरखेड़ा ज़रूर आइए। मध्य प्रदेश, भोपाल, भेल उद्योग नगरी बरखेड़ा में श्री राम जी का बहुत ही सुंदर मंदिर है। यहाँ पे श्री राम चतुष्टय, हनुमान जी, शंकर जी, शिव जी, दुर्गा जी, माँ शारदा, पूज्य गुरुदेव दत्तात्रेय जी, कृष्ण भगवान आदि के सुंदर सुंदर मंदिर बने हैं। बड़ा ही दिव्य मंदिर है, बड़ा ही अद्भुत मंदिर है, इतना सुंदर, इतना अनुपम मंदिर है। बाग बगीचे फुलवारी हैं। आप इस मंदिर को जरूर देखिए। मेरा आपसे विनय है, यदि आप आएंगे तो हमको अच्छा लगेगा। जय श्री राम।